हाथ में चप्पल लेकर दबे पांव चलती ये महिलाएं उत्तर प्रदेश के ललितपुर की हैं। सेमराडांग गांव की ये महिलाएं जातीय भेदभाव खत्म होने के तमाम दावों के बावजूद आज भी जलालत झेलने को मजबूर हैं। कमजोर तबके की महिलाओं के मुताबिक गांव की ऊंची जातियों के लोगों के घरों के सामने से निकलते समय उन्हें अपनी चप्पलें इसी तरह पैरों से उतारकर हाथों में लेनी पड़ती हैं। महिलाओं के मुताबिक जातीय भेदभाव से भरा ये रिवाज उनके गांव में पीढ़ियों से चला आ रहा है।
हम लोग जैसे आते हैं तो बड़े आदमी की द्वारी में निकलते हैं सो चप्पलें उतार के निकलते
और जो ऊंची जाति की महिलाएं हैं वो?
बे और नहीं निकलते हैं, वे पैर के निकलते हैं।
बड़े आदमी के घर से निकलते हैं तो चप्पल लेते हैं हाथ में, परंपरा है। तो गांव से बाहर निकल जाते हैं तो आप चप्पल पहन लेते हैं।
अच्छा, ये आपकी मतलब आपकी पहले की भी जो महिलाएं रही वो भी ऐसे ही करती थी?
हाँ वो भी ऐसी करती थी, हमारी सास और करती थी तो वो भी हम करते चले आए।
पीड़ित महिलाओं के मुताबिक ये अपमानजनक रिवाज सिर्फ उनके गांव में ही नहीं बल्कि आसपास के कई गांवों में भी ऐसा ही होता है, लेकिन दबंग जातियों के डर से कोई इसका विरोध नहीं करता। अगर कभी किसी ने विरोध करने का हौसला दिखाया तो उसे धमकाया और अपमानित किया जाता है।
चप्पल पैर के निकलते हैं सो नाराज होते हैं बड़े आदमी, इसलिए हम हाथ में लेके पानी मानी जात तो हाथ में लेके।
यूपी के जिस ललितपुर जिले में ये शर्मनाक रिवाज जमाने से चला आ रहा है, उसके आला प्रशासनिक अधिकारी इससे पूरी तरह बेखबर हैं। वो अपनी जिम्मेदारी से ये कहते हुए पल्ला झाड़ लेते हैं कि उन्हें अब तक ऐसी कोई शिकायत ही नहीं मिली।
देखिए, इस संबंध में मैं मुझे लगभग यहाँ पर मैं एक साल पाँच महीने से हूँ, लेकिन अभी तक कोई इस संबंध में शिकायत नहीं मिली है।
यूपी में समाज के कमजोर तबके से जुड़ी महिलाओं के साथ जारी जातीय भेदभाव साफ बताता है कि सामाजिक न्याय और सबका साथ सबका विकास जैसे नारे अब भी समाज के एक बड़े हिस्से के लिए महज नारे ही हैं। उत्तर प्रदेश के ललितपुर से अजय झा के साथ ब्यूरो रिपोर्ट, हिंद किसान।
व्हाट्सएप पर हिंद किसान वेब चैनल देखने के लिए seven six eight three zero two zero three seven zero पर मिस्ड कॉल दें।